आज मैं आप लोगों को जूनियर इंजीनियर की एक और बम्पर वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं, जिसमें Diploma B.Tech वाले अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें टोटल नंबर ऑफ जो पोस्ट है 833 है। 833 पोस्ट के लिए वैकेंसी आउट की गई है। Junior engineer civil, mechanical, electrical, assistant engineer के लिए वैकेंसी है। इसमें आपको सभी कुछ डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। और जूनियर इंजीनियर की कोई भी वैकेंसी मिस नहीं करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि मैं कोई भी वैकेंसी मिस नहीं करता हूँ जो भी Diploma B.Tech वालों के लिए आती है। तो आप लोग जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ ही टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर के रख सकते हैं, वहाँ पर मैं लेटेस्ट अपडेट करते रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। ये जो वैकेंसी आ रही है Telangana state public service commission की तरफ से ये वैकेंसी आउट की गई है। इसमें टोटल 833 वैकेंसी अभी आउट की गई है, जिसमें आपको मेजर जो वैकेंसी है जिसमें डिप्लोमा सिविल वालों के लिए वैकेंसी है। तो आप लोग वीडियो के अंत तक जरूर देखते रहिएगा, कैसे इसको अप्लाई करना है, क्या कब से अप्लाई होगा, सभी कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, दिखाऊंगा। आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे इसमें असिस्टेंट इंजीनियर के लिए वैकेंसी है, जूनियर टेक्निकल ऑफिसर के लिए वैकेंसी है। आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे टोटल नंबर ऑफ जो वैकेंसी है, एक में यहाँ पर आपको दिखेगा 434 और टोटल, और नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको दिखेगा टोटल 399। दोनों को ऐड कर दिएगा तो आपको हो जाएगा ये 833 वैकेंसी ये टोटल निकली है, जिसमें जो मेजर वैकेंसी है डिप्लोमा सिविल वालों के लिए, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल वालों के लिए भी है। तो मैं आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सबसे पहले ही बता देता हूँ सभी वैकेंसी में, ताकि आपका टाइम वेस्ट नहीं होता है। तो आप लोग अगर चाहते हैं कि आपका टाइम वेस्ट ना हो तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। मैं इस पर रेगुलर वीडियो बनाता रहता हूँ, डेली वीडियो आपको लिए लाता हूँ। तो चलिए अब डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर सोलह ऑब्लिक दो हज़ार बाईस है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हैं, application are invited online from qualified candidate through the proforma application to be made available on commission website. ये इसका वेबसाइट है और ये जो वैकेंसी है आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे 28 सितंबर 2022 से लेकर के 21 अक्टूबर 2022 तक। तो ये इसका इंपॉर्टेंट डेट है, इस डेट के बीच में आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। तो अभी जान के रखिए, वैकेंसी का शॉर्ट एडवर्टाइजमेंट अभी जारी की गई है। चलिए डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, बारी बारी से करके इसमें सभी पोस्ट को डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको name of the post, name of vacancy, qualification, maximum age limit और स्केल ऑफ पे कितनी मिलने वाली दी गई है। तो यहाँ पर पहली नंबर जो पोस्ट है इसमें assistant engineer in Panchayati Raj and rural development mission के लिए वैकेंसी है, जिसमें नंबर ऑफ जो वैकेंसी है 62 है। और क्वालिफिकेशन यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे must possess minimum qualification of diploma in civil engineering. तो इसमें असिस्टेंट इंजीनियर के पोस्ट पे भी डिप्लोमा क्वालिफिकेशन है। सोचने वाली बात है, असिस्टेंट इंजीनियर के पोस्ट पे डिप्लोमा क्वालिफिकेशन रखा गया, ऐसा सभी वैकेंसी में नहीं होती है, इसमें लेकिन रखा गया है, पता नहीं क्यों। उसके बाद दूसरी नंबर पोस्ट है असिस्टेंट इंजीनियर है, जिसमें भी आपको यहाँ पर डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग रखा गया है, इसका भी Panchayati Raj and rural development department है। उसके बाद की जो वैकेंसी है असिस्टेंट इंजीनियर है, ये दूसरा जो डिपार्टमेंट है इसमें, और इसमें आपका जो क्वालिफिकेशन है डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग रखा गया है। उसके बाद की जो पोस्ट है ये म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन में है, जो कि आपको म्यूनिसिपल असिस्टेंट इंजीनियर सिविल का है, इसमें भी डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग रखा गया है, स्टेट बोर्ड ऑफ टेक्निकल या एजुकेशन या इसके इक्विवेलेंट से। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 44 के बीच में आपका एज होना चाहिए और आपको जो पे स्केल सैलरी मिलने वाली है इस तरीके से, जो कि है पैंतालीस हज़ार नौ सौ।
से एक लाख चौबीस हज़ार एक सौ पचास का पे स्केल पे आपको इसमें मिलने वाली है। उसके बाद पाँच नंबर की जो पोस्ट है इसमें टेक्निकल ऑफिसर है म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन में, इसमें टोटल नाइन वैकेंसी है और इसमें जो क्वालिफिकेशन है मिनिमम का थ्री ईयर का डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग। उसके बाद यहाँ पर आप लोग एक चीज़ देख पाएंगे, engineering from the Telangana state board of technical education और इस इक्वल। लेकिन ऊपर में जो कुछ यहाँ पर दी गई है पोस्ट, इसमें ओनली डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग रखा गया, कोई भी तेलंगाना स्टेट से इसमें नहीं रखा गया है। उसके बाद जो नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको दिखेगा assistant engineer in tribal welfare department में, इसमें आपका क्वालिफिकेशन जो है must possess of graduation B B tech in engineering civil से अगर आप लोग कर रखे हैं बी बी टेक तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और में करके डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग रखा गया तो डिप्लोमा वाले भी इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद की जो वैकेंसी है सेवन नंबर में assistant engineer in irrigation and command area development department में, इसमें आपको टोटल नंबर जो वैकेंसी है दो सौ सत्ताईस है और इसमें सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल तीनों वालों के लिए दिया गया है, जिसमें अगर आप लोग डिप्लोमा सिविल से, डिप्लोमा मैकेनिकल से और डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल से कर रखे हैं तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद की जो वैकेंसी है यहाँ पर एट नंबर पोस्ट में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा assistant engineer civil in ground water department twelve vacancy है और डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग और उसके इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन इसमें एलिजिबल हैं। नाइन नंबर पोस्ट में assistant engineer in transport and road building department में थर्टी एट वैकेंसी है और इसमें must possess minimum qualification diploma in civil engineering जो कि आपका टेक्निकल स्टेट बोर्ड से होना चाहिए और उसके इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन होना चाहिए तेलंगाना स्टेट से। इसमें टोटल चार सौ चौंतीस वैकेंसी है। अब नीचे की जो है junior technical officer in various engineering service में आपको यहाँ पर दी गई है वैकेंसी, जिसमें कि आपको जो पहली नंबर ऑफ वैकेंसी है जूनियर टेक्निकल ऑफिसर है Panchayati Raj and rural development mission में, जो कि सत्ताईस वैकेंसी है और इसमें क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पर आपको दी गई है, जिसमें कि आपको must possess a minimum qualification of diploma in engineering रखा गया है, डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग रखा गया है। आपको अगर बी नंबर पॉइंट में देखेगा आपको bachelor degree in engineering of above mention branch, यानी कि आपको डिप्लोमा और बीटेक दोनों सिविल से इसमें रहना चाहिए। जूनियर टेक्निकल ऑफिसर के लिए भी एज लिमिट सेम है, अठारह से चौवालीस के बीच में एज होना चाहिए। और पे स्केल सैलरी की बात करें तो इसमें उससे कम है, जो कि है बत्तीस हज़ार आठ सौ दस से लेकर के छियानवे हज़ार आठ सौ नब्बे, ये इसका पे स्केल इसमें रखा गया है। उसके बाद इसके सीरियल नंबर टू में junior technical officer Panchayati Raj and rural development में इसमें सिक्सटी एट वैकेंसी है और इसमें must possess a minimum educational qualification of diploma in civil engineering रखा गया है। उसके बाद की वैकेंसी में भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा diploma in civil engineering from Telangana state और इसके इक्विवेलेंट में। और उसके बाद नीचे में यही आइएगा तो यहाँ पर आपको जूनियर टेक्निकल ऑफिसर जो है इसमें दो सौ बारह वैकेंसी है और इसमें आपको सिविल और मैकेनिकल दोनों वालों के लिए दिया गया है अगर आप लोग डिप्लोमा कर रखे हैं तो। और सबसे लास्ट की जो वैकेंसी है इसमें आपको transport road and building department में है सिक्सटी वैकेंसी और इसमें must possess of minimum qualification diploma civil engineering रखा गया है। इसमें टोटल तीन सौ निन्यानवे है, टोटल ऐड कीजिएगा दोनों को तो आठ सौ तैंतीस वैकेंसी होती है। तो ये आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। अभी इसका शॉर्ट एडवर्टाइजमेंट ये नोटिस ये जारी की गई है, इसमें डिटेल में नहीं दिया गया है, आपको ऊपर में लिखा गया है इसका जो ऑनलाइन अप्लाई है वो अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार बाईस से लेकर के इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पर आप लोग को दिया गया है कि इसका जो डिटेल में डिटेल नोटिफिकेशन है जिसमें breakup of vacancy, age, pay scale, educational qualification और other details instructions will be made available on commission websites, वो है 23 सितंबर 2022। तो 28 सितंबर से ये अप्लाई होगा और इसके वेबसाइट पर इसका डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट नोटिस 23 सितंबर 2022 को पब्लिश किया जाएगा। तो जब भी इसका डिटेल एडवर्टाइजमेंट आएगा तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल के माध्यम से अपडेट कर दूंगा या वीडियो बना करके अपडेट कर दूंगा और डिटेल्स में बता दूंगा। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, आप लोग यहाँ पर विजिट करके आप लोग भी चेक कर सकते हैं। मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप लोग सर्च करके लीजिएगा या डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर क्लिक करके यहाँ पर आप लोग आ जाओगे। मैं यहाँ पर वो जो पीडीएफ है डाल दूंगा, यहाँ से आप लोग उसको देख करके डाउनलोड कर पाए कर सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video अगर कैसा लगा comment सेक्शन में जरूर बताइएगा और ऐसे ही कोई भी वैकेंसी आती है ऑल ओवर इंडिया से जूनियर इंजीनियर की खास करके, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपको जरूर से मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट करके रखिए, जिससे कि आने वाले ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं, मेरे KKSINDIAN का प्रीमियम मेंबर बनना चाहते हैं, तो आप लोग यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के बाद आपको मेरा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, जहाँ पर आप कुछ भी मेरे जो भी वीडियो मैं डालता हूँ उनसे रिलेटेड आप कुछ भी पूछ सकते हैं। तो यहाँ से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप किसी पार्टिकुलर ब्रांच के लिए जॉब और वैकेंसी की तलाश करते हैं तो यहाँ पर प्लेलिस्ट का सेक्शन मिल जाएगा। इस प्लेलिस्ट में सभी प्रकार का प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, जो कि आप लोग देख सकते हैं। अप्रेंटिसशिप जॉब का, उसके बाद civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering, यहाँ पे कैटेगरी वाइज इस प्लेलिस्ट में आपको उसी ब्रांच का जॉब मिलेगी। तो आप लोग यहाँ से भी विजिट करके अच्छे से देख सकते हैं और जिस वैकेंसी के लिए आप एप्लीकेबल होंगे उसको अप्लाई कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you.